अब चूंकि आपने Google My Business में अपनी लिस्टिंग अड़ कर लिया है नेक्स टेप यह है कि आप इसको आप्टिमाइज करें ताके Google को आप अपनी ओपनिंग और क्लोजिंग के टाइम, अपनी लोकेशन, अपना फून नमबर, अपना अडरेस, अपना एमेल अडरेस, इस सारी चीज़ें प्रोवाइड करें ताके Google में जब कोई यह सर्च करें त यहां तक कि अगर आप ऐसे मुलक में हैं जहां Google यह सर्विस प्रोवाइड करता है कि आप उनका फोटोग्राफर और कर सकते हैं, जो उनका फोटोग्राफर आएगा और आपकी तस्वीरें लेकर बड़े अच्छे से अंदर से और बाइर से सारी तस्वीरें लेकर आपकी दाल देगा, तो वो सर्विस प्रोवाइड करता है, तो कि अल्टिमेटली यह लिस्टिंग गूगल का एक और से प्लैटफॉम है, लोग समझते हैं कि गूगल का सोशल मीडिया चैनल नहीं है, लेकिन गूगल मैस इसलफ यह गूगल का सोशल मीडिया चैनल है, इसमें अगर आप खुद से तस्वीरें अची खेंच किये, अपने आफिस तस्वीरें लगाएं, अपने स्टाफ की तस्वीरें लगाएं, अपनी वो सारी अपडेट लगाएं, सारी शीज़ें पॉसिबल हैं, मैं आपकी लाइव डेमो दिखाऊंगा, जितनी इन्फरमेशन आप तक नहीं किया है, मुझे वो लेटर मैंने नहीं मंगवाया, जब मैं लेटर मंगवाऊंगा, तब यह वेरिफिकेशन होगी और यह पबलिक ली अवेलिबल हो जाएगी, इन दा मीन टाइम मैं बाकी सी दिन देखूँगा कि गुगल मुझे क्या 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 आप्शन दे रह होने वाली है, अगर आप किसी दिन छुटी करते हैं, आप संडे क्लोज जाएं तो आप संडे क्लोज रखें, इससे यह फाइदा होगा कि लोग जो है, वो बेसिकली जब सर्च करते हैं, तो उनको साथ ही पर चल जादा कि आपकी आपकी क्लोजिंग टाइम के हैं, तो आप दो लिखके यहां पर, सारे जो है, आप कर सकते हैं, अगर आप दिन में दो दफ़ा, मतलब सुबा ओपन करते हैं, फिर दुपैर को आफ करते हैं, फिर शाम को आफ करते हैं, जिसना अखसर डॉक्टर के अपॉइंट्मेंट्स होती हैं, सुबा दो-चार घंटे, शाम को द लोगों को help करती है तो again ultimately ये Google आपको इसका reward करता है तो मैंने randomly बाकी जगों पे Monday को मैंने 8 से 2 बजे का time रखा है बाकी मैं 24 hours रखा है अगर आप 24 hours open है तो आप 24 hours select कर सकते हैं जैसे मैंने इसको save करूँगा Google मेरे completion score बेतर करेगा मैं home पे जाता हूँ वापस तो आप देखेंगे कि वो already मेरा 65% हो गया वो मुझे कह रहा है कि अपने description एड़ करें प्रफाइल पिक्चर एड़ करें वगरा वगरा ये सारी चीज़ें मुझे suggestion दे रहा है ताकि मैं 100% listing को पूरी करूँ राइट साट पर बता रहा है कि मेरे जैसे business और क्या क्या कर रहे है वो अपनी offers लगा रहे है ये Google का एक तरीका है मुझे convince करना है कि मैं Google का ये platform यूज़ करूँ ताकि मैं भी वो offers लगा हूँ जो बाकी लोग offer लगा रहे है और वो major location के असपर मुझे बता रहे है कि लोग और क्या क्या कर रहे है तो मैं यहां से create post का बटन दबा के जिसे हम Facebook में status update लगता है उससे मैं भी status update लगा सकता हूँ और आप देखेंगे कि इसमें पूरा एक image और उसकी जो है वो post और बाकी सारी चीज़ें event है तो event offer है product है या कुछ भी है different तरीकों से मैं कुछ भी यहां पर publish कर सकता हूँ और यह चीज़ें सबसे इंटरस्टिंगली यह चीज़ें Google के search engine में available होंगी और इसलिए यह मैं जादा powerful इसलिए समझता हूँ कि जब कुछ search करेंगा आपकी products related उसको Google आपकी price भी दिखाएगा आपकी range भी दिखाएगा आपके नाम और सब चीज़ें production वगारा सब चीज़ें वो दिखाएगा और जहां तक आप इसको preview भी कर सकेंगे तो यह बड़ा interesting और बड़ा powerful टूल है Google की तरफ से जो के location में आप काफी अगर आप location marketing कर रहे हैं तो आपको यह बेतर रहेगा आप नहीं भी कर रहे हैं तो मेरी recommendation है कि आपसको करें reviews में reviews तो आपको मिलेंगे जब basically आपको लोग देखेंगे और उसके बाद आपके reviews आपको देंगे अक्से लोग strategy यह करते हैं कि वो review लेने के लिए free offer या कुछ discount दे रहे हैं ताके वो user उस discount को लेने के लिए offer आपको review free करें फिल्हाल हम यह नहीं कर सकेंगे क्योंकि जब तक हम verify नहीं करेंगे हमारी listing public नहीं होगी public नहीं होगी तो हमें को review नहीं दे सकेगा इस दिरहां से वो मुझे stats कहरा है कि आपको stats यह नहीं कि जिसना google analytics में नहीं आपको show किया था पिछे topics में कि कैसे google analytics से आप track कर सकते हैं कि कौन लोग आ रहे हैं कहां पर आ रहे हैं कहां से exit कर रहे हैं google आपकी local listing के stats यहां show करता है जब तक आप पब्लिक नहीं जाएंगे तब तक वो आपको नहीं यहां show करेगा मैं आपको जल्दी से left side में जो columns में के tabs आपको show कर देता हूं कि different tabs में क्या options available हैं home का अपने section देख लिया है home के बाद मैंने post के section में गया तो वहां पर मैं अपनी status post लगा सकता हूं depending on के मैं क्या उसको अपट कर रहा हूं यहां पर आप डेली की एक post और दस post लगा सकते हैं इस सारा content Google में accessible होगा और visible होगा अभी मुझे वाइर दे रहा है कि जब तक मैं verify नहीं करूंग तब तक मैं उसको नहीं लगा सकता हूं मैं inform में जाता हूं inform basically मेरी business की information है कि उसमें मैंने image क्या रखना है अपना banner image क्या रखना है अपनी services क्या एड़ करनी है अपना address चेंज करना है या अपना मैंने service area चेंज करना है अपने opening hours special hours और अपना phone number अपनी domain अपनी attribution सारे चीज़े मैं जो चेंज करना चाहूं मैं अपनी profile यहां पर build कर सकता हूं यहां तक कि अगर मैं कोई मैं एक से जादा stores हैं तो मैं अपने store का code भी लिख सकता हूं कि यह मेरा store number one store number two store number three यह जो भी code आपने डिसाइड की है अपने stores के वो भी आप लिख सकते हैं उसके बाद अगर आपने रिमूफ करनी हो लिस्टिंग आपका यह बिजनस बंद हो गया यह लिस्टिंग ऐसी रिमूफ करनी है तो आप भी कर सकते हैं ultimately insights पर जाएंगे यह वही चीज़ है जो results की में बात कर रहा था Google जब आपको इस्टिंग वेरिफाई होगी यहां पर आपको बताएगा कितने लोगों ने आपको सर्च किया कितने लोगों ने देखा कितनों ने क्लिक किया कितनों ने काल किया और कितनों ने यहां तक किया generate की अपने mobile से आपके location तक आने तक इस सारी चीज़ें काफी valuable हैं जब बिजनस लोकल बिजनस जब आप चलाएंगे तब आप कोई काफी चीज़ें हलफुल रहेंगी उसके बार रिवियूस जब भी आपको कोई छोड़ेगा तो रिवियूस सेक्शन में यहां पर आपको नज़र आएंगे आप हर रिवियू का जवाब दे सकते हैं अच्छे रिवियूस को आप अप्रिशेट करते हैं और जो बुरे रिवियूस होते हैं वो भी आपके control में नहीं होंगे जब आप service अची नहीं देंगे तो लोग अक्सर कोशिश करते हैं कि आपको रिवियू ब इन बॉक्स के टाइप एक आपको आप्शन है आपको एमिल देनी नहीं पड़ती है यहां से ही लोग आपको message छोड़ेंगे जहां पर आप जब उसका reply करेंगे तो आपके सारा यहां पर data stored होगा photos जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि photos आप खुद भी add कर सकते हैं या आप अपनी किसी photographer को order कर सकते हैं कुछ मुलकों में जो Google है वो खुद recommend करता है आप उनकी photographers को hire कर सकते हैं यहां पर different categories की photos है profile cover video उसके बाद आप आगे चलते जाएं देखेंगे ओपर यह टाब्स बनाएंवें videos आप यहां पर upload कर सकते हैं interior design की यहां चीज़ें upload करें exterior की यहां पर upload करें आप work में कैसा work style आपकी interior कैसा आपका decorum कैसा है आपके kitchen कैसा है सारी चीज़ें आप at work किस तरह से अपना महौल एक वो बेटर महौल आप provide करते हैं वो आप यहां पर add करें team की photos आप यहां add करें identity यह नहीं कि branding जो कि आपकी branding आपका logo वगरा है जो आपके banner होगा आप यहां my business की आप चोटी सी website बना सकते हैं जो Google as a website शो करेगा अगर आपकी website है तो आपके इसकी जरूत नहीं है लेकिन अगर आपकी website है भी तो आप फिर भी बना लें तो इसमें कोई हर्च भी नहीं है finally अगर आपको किसी user को एड करना है तो आप यह users में जाके उन लोगों को एड कर सकते हैं ताके आप अपने client को access दे सकें या यह भी कर सकते हैं कि अगर client ने आपको एड करना है तो आपने users में जाए और आपको access दे देगा उससे यह होगा कि आप उसकी listing को manage कर सकेंगे एक और चीज यह भी देख लेंगे आप जहां से जब एड रन करना चाहें तो यह जहां से लोकल एड यहां से रन होते हैं अगर आपने अपने गूगल बिजनस लिस्टिंग को एड से बूस्ट करना है तो आप जहां जाएंगे और जहां से एड क्रेट करेंगे यह Google AdWords से डिफरेंट है लेकिन यह हमारे कोर्स में फॉल नहीं करता है यह आपने अपने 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 पर आपके लिए बाकिशन आपके शीजें यह आप खोड़ी एक्स्टिंग कर लेंगे आपको यह समझ आई होगी और यह अगर आप यूस करेंगे तो आपके लिए एक करवाया है कि इस तरह से यह अपने आप में पूरा सोशल चैनल बन चुका है अगर आप इसको मिस करेंगे तो यह सारी शीज़ें जो गूगल में आ सकती हैं और यह वह चीज़ें जो आप फेसबूक पर नहीं कर सकते या किसी और प्लैटफॉम पर नहीं कर सकते गूगल मे बेस पे वह आपको रैंक भी करेगा हमने बाख बार बात की कि गूगल कांटेंट को प्रैफर करता है यह भी एक तरह का कांटेंट है जो आप क्रेयट कर रहे हैं और यह कांटेंट आपकी प्रोफाइल से लिंक्ट है यह गूगल को हैपके अमेज बेतर शो करने में और इसको definitely अपनी SU strategy में इसको add करें.